Hello students, welcome to my channel Learn with Lalita. तो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है place value and face value. Place value को स्टूडेंट्स हिंदी में बोलते हैं स्थानीय मान एंड face value को स्टूडेंट्स हिंदी में बोलते हैं अंकित मान। तो स्टूडेंट्स, place value हम देखते हैं पहले। place value क्या होती है स्टूडेंट्स? किसी भी डिजिट की place value डिपेंड करती है कि वो डिजिट उस नंबर पे किस प्लेस पे है। वो डिजिट जिस प्लेस पे होता है स्टूडेंट्स, उस प्लेस के नंबर से हम उस डिजिट को मल्टीप्लाई करते हैं और उसकी place value निकालते हैं डिजिट की। ओके स्टूडेंट्स, तो देखिए यहाँ पे हमारे पास में जो ये नंबर है, ठीक है, इस नंबर में सभी डिजिट की अलग अलग प्लेस है, ठीक है। अब ये डिजिट जिस जिस प्लेस पे हैं उस प्लेस के नंबर से हम इन डिजिट्स को मल्टीप्लाई करेंगे और इन डिजिट्स की place value निकालेंगे। ओके स्टूडेंट, इस तरीके से place value निकाली जाती है। And face value student, face value कभी चेंज नहीं होती, जो डिजिट दिया हुआ होता है वही उसकी face value होती है, उसमें आपको कुछ नहीं करना है। जैसे आपको टू की face value निकालनी है तो टू की face value टू ही रहेगी, थ्री की थ्री रहेगी, जितने भी हमें डिजिट्स दिए हुए हैं इन सब की face value सेम ही रहेगी। ये जो डिजिट दिया हुआ है हमें वही इसकी face value, लेकिन इनकी इसकी place value आपको निकालनी है तो वो आप कैसे निकालेंगे स्टूडेंट्स? सबसे पहले आप देखेंगे कि ये जो हमें डिजिट्स दिए हुए होते हैं कि ये जो डिजिट्स किस किस प्लेस पे हैं। तो सबसे पहले हम प्लेस लिख देते हैं स्टूडेंट्स ऊपर। थ्री हमारा वंस के प्लेस पे है, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh and crore. Okay students, अब हमने देख लिया ये हमारे जो डिजिट्स दिए हुए हैं किस किस प्लेस पे हैं। अभी देखिए थ्री हमारा वंस के प्लेस पे है, टू हमारा टेंस के प्लेस पे है, नाइन हमारा हंड्रेड के प्लेस पे है, एट हमारा थाउजेंड के प्लेस पे है, सेवन टेन थाउजेंड के प्लेस पे है एंड सिक्स हमारा लाख के प्लेस पे है एंड फाइव हमारा टेन लाख के प्लेस पे है एंड फोर हमारा करोड़ के प्लेस पे है। अब हमने देखा स्टूडेंट्स, ये जो सभी डिजिट्स हमें दिए हुए दिए हुए हैं ये सभी डिजिट्स अलग अलग प्लेस पे हैं, ठीक है। अब हम इनमें से जिस भी डिजिट की place value निकालेंगे स्टूडेंट्स, हम उस डिजिट को उसके प्लेस की वैल्यू से मल्टीप्लाई करेंगे। समझ में आया? अब हम किसी भी डिजिट की place value निकालेंगे स्टूडेंट्स तो हम क्या करेंगे, उस डिजिट को उस वो जिस प्लेस पे है उस प्लेस के नंबर से उसको मल्टीप्लाई करेंगे और उसकी place value आ जाएंगी, ठीक है स्टूडेंट्स। तो देखिए जैसे हम यहाँ सिक्स की place value निकालते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो सिक्स हमारा कौन से प्लेस पे है स्टूडेंट्स? लाख के प्लेस पे है, ठीक है। तो अब हम सिक्स को किससे मल्टीप्लाई करेंगे? place value में मैंने आपको क्या बताया कि वो डिजिट जिस प्लेस पे होता है उस प्लेस के नंबर से। इस प्लेस का नंबर क्या है स्टूडेंट्स? लाख, ठीक है। तो हम इसको सिक्स को किससे मल्टीप्लाई करेंगे स्टूडेंट्स? लाख से मल्टीप्लाई करेंगे। तो इसकी place value कितनी हो जाएगी स्टूडेंट्स?
Place value of six is six into lakh. ठीक है, आप ऐसे भी कर सकते हैं, नहीं तो आप ऐसे भी लिखिए, ऐसे भी लिख सकते हैं। ये देखिए हमने सिक्स को किससे मल्टीप्लाई किया, लैख से मल्टीप्लाई किया, तो सिक्स वन जा सिक्स, तो इसकी place value कितनी आ गई स्टूडेंट्स, इसकी place value आ गई हमारी सिक्स लाख। ओके, तो ये हमारे जो डिजिट है जिस जिस प्लेस पे हैं उस प्लेस के नंबर से हम इन डिजिट्स को मल्टीप्लाई करेंगे और इनकी place value आ जाएगी ऐसे। ठीक है, जैसे थ्री की place value कितनी होगी, थ्री, टू की कितनी होगी, टू किससे मल्टीप्लाई होगा, टेन से, तो टू की place value कितनी हो जाएगी, ट्वेंटी। नाइन की place value कितनी हो जाएगी स्टूडेंट्स, किससे मल्टीप्लाई होगा नाइन, हंड्रेड से, क्योंकि ये कौन से प्लेस पे है, हंड्रेड के प्लेस पे है, तो नाइन को हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे, तो नाइन की place value कितनी हो जाएगी, नाइन हंड्रेड। एट की कितनी हो जाएगी, एट थाउजेंड, और सेवन की कितनी हो जाएगी, सेवन को हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे, टेन थाउजेंड से, तो जब सेवन को हम टेन थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे स्टूडेंट्स तो इसकी place value कितनी हो जाएगी, seventy thousand. Okay students, and six को हमने लाख से मल्टीप्लाई किया तो कितना हो गया हमारा, इसकी place value कितनी आ गई, सिक्स लाख। अभी देखिए फाइव हमारा तो कौन से प्लेस पे है, टेन लाख के प्लेस पे है, तो फाइव को हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे, फाइव को हम टेन लाख से मल्टीप्लाई करेंगे, तो इसकी कितनी place value हो जाएगी, फिफ्टी लाख। ओके, ऐसी फोर है, फोर को हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे स्टूडेंट्स, फोर को हम करोड़ से मल्टीप्लाई करेंगे, तो फोर की place value कितनी आ जाएगी, फोर करोड़। ओके स्टूडेंट्स, इस तरीके से हम किसी भी डिजिट्स की place value निकाल सकते हैं कि वो ये देख करके कि वो डिजिट उस नंबर पे किस प्लेस पे है और वो डिजिट उस नंबर पे जिस प्लेस पे होता है उस प्लेस के नंबर से हम उसको मल्टीप्लाई करके उसकी place value निकालते हैं। लेकिन Face Value में स्टूडेंट्स हमें कुछ नहीं करना होता, Face Value तो जो डिजिट हमें दिया हुआ होता है वही उसकी Face Value होती है। जैसे face value of six is six, इसमें कोई चेंज नहीं होगा। फोर की Face Value फोर ही आएगी, फाइव की Face Value five आएगी, सेवन की सेवन आएगी, एट की एट आएगी। मीन्स इनकी Face Value में कोई चेंज नहीं होगा, जो डिजिट दिया हुआ होता है वही उसकी Face Value होती है। लेकिन place value डिपेंड करती है कि वो डिजिट किस प्लेस पे है उस नंबर में। ओके स्टूडेंट्स, एंड नेक्स्ट हम ले लेते हैं, देखिए नेक्स्ट नंबर है हमारे पास में one two three four five six seven, seven digit का एक बड़ा नंबर है स्टूडेंट्स हमारे पास में fifty four lakh sixty nine thousand three hundred forty five, ये हमारा नंबर है। और हमने क्या नाम है, थ्री की place value निकालनी है, place value और Face Value. तो थ्री की place value हमारी कितनी आएगी स्टूडेंट्स, अभी हम देखेंगे यहाँ पे देखिए ones tens hundred thousand ten thousand lakh, ten lakh. Okay students, अब बताइए इसमें थ्री की place value कितनी होगी? थ्री को हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे स्टूडेंट्स? थ्री को हम करेंगे हंड्रेड से मल्टीप्लाई। क्यों? क्योंकि थ्री हमारा कौन से प्लेस पे है? हंड्रेड के प्लेस पे है। तो हम किससे मल्टीप्लाई करते हैं? उसके प्लेस की वैल्यू से। अभी यहाँ पे देखिए थ्री हमारा कौन से प्लेस पे है? हंड्रेड के प्लेस पे है। तो हन-, इसको हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे? हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे। तो कितना आ जाएगा थ्री की place value? Three hundred. Okay students, ऐसे ही हम अगर यहाँ फोर की place value निकालते हैं, सपोज कीजिए फोर को हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे स्टूडेंट्स? फोर को हम, फोर हमारा कौन से प्लेस पे है? लैख के प्लेस पे है। तो हम इसको किससे मल्टीप्लाई करेंगे? लैख से मल्टीप्लाई करेंगे। तो कितना हो जाएगा हमारा फोर की place value कितनी आ जाएगी स्टूडेंट्स? फोर लाख। ओके, तो देखिए कितना इजी है। इस तरीके से आप इनकी place value निकाल सकते हैं डिजिट्स की। डिपेंड करेगा कि वो कौन से उस प्लेस पे है। ऐसे ही आप किसी भी डिजिट की निकाल सकते हैं। और इसकी Face Value स्टूडेंट्स क्या हो जाएगी? अभी देखिए फोर की अगर हम Face Value निकालेंगे तो face value of four is four, ठीक है, and place value of four is four lakh. Okay, okay students, तो देखिए इस तरीके से आप Face Value और place value निकाल सकते हैं किसी भी डिजिट का। आप ऊपर उसके प्लेस लिखिए और प्लेस के नंबर से उसको, उस डिजिट को मल्टीप्लाई कर दीजिए और आपका place value आ जाएगा। और Face Value में तो कुछ करना ही नहीं है, Face Value तो वो डिजिट खुद है, तो जो डिजिट आपको दिया हुआ है वही उसकी Face Value है। Okay, I hope you understood. अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो स्टूडेंट्स, इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। Thank you for watching, bye bye.